Hello friends, welcome back in my YouTube channel. Friends, इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला किस तरह से सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन को आप पूरा कंट्रोल कर सकते हो, किस तरह से एप्लीकेशन के अंदर आप सर्विस लिस्ट कर सकते हो, किस तरह से प्रोवाइडर ऐड कर सकते हो, किस तरह से सर्विसमैन ऐड कर सकते हो, कैसे आप जोन वगैरह डिसाइड कर सकते हो, पूरा हम डिटेल बताने वाले हैं सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन का। तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन कैसे बनाए, तो उस वीडियो के नीचे बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि इसको यूज कैसे करना है, मैनेज कैसे करना है, तो मैंने ये वीडियो बनाया उन लोगों के लिए। तो अगर आपने पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप पहले वाला वीडियो जाकर के देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे। उस वीडियो के अंदर हमने कुछ इस तरह का सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन बनाया था, कुछ इस तरह का डिजाइन था सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन का। तो अगर आपको सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन कंप्लीट बनवाना होगा तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो, नंबर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन के अंदर तीन एप्लीकेशन आता है, यूजर एप्लीकेशन आता है, प्रोवाइडर एप्लीकेशन आता है और सर्विस मैन एप्लीकेशन आता है। तीन एप्लीकेशन आता है और कुछ इस तरह का वेबसाइट आता है, देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कोई बंदा लोकेशन डालेगा और लोकेशन डाल करके सेट लोकेशन पे क्लिक कर देगा तो उसका कुछ इस तरह का वेबसाइट शो करता है, जो कि मैंने पहले बनाना पूरा सिखा दिया है, ठीक है। आप एप्लीकेशन बनाओगे तो कुछ इस तरह का आपको वेबसाइट भी मिलता है, ठीक है। एप्लीकेशन से भी सर्विस बुक कर सकता है और वेबसाइट से भी। और इसके अंदर आपको एक लैंडिंग पेज मिलता है कुछ इस तरह का, ठीक है। यहाँ पे एप्लीकेशन वगैरह का डाउनलोड लिंक रहेगा और एप्लीकेशन का पूरा डिटेल रहेगा। और आपको इसके अंदर एक admin panel मिल जाता है, ठीक है। तो admin panel के अंदर ही सबसे पहले आपको लॉगिन कर लेना है और इसके अंदर क्या-क्या करना है जब आपका एप्लीकेशन नया बन जाता है तो, ठीक है। सबसे पहले तो आपको गाइस मैं आपको बताऊंगा बिजनेस सेटिंग के अंदर जाना है, ठीक है। और इसके अंदर अपना जो भी नाम वगैरह है आपका एप्लीकेशन का सब चेंज कर लेना है, नंबर चेंज कर लेना है, ईमेल चेंज करना है, एड्रेस चेंज करना है, ठीक है। ये सब आपको चेंजेस कर लेना है। सर्विस सेटअप के अंदर आपको जाना है और यहाँ पे सबको आपको इनेबल कर लेना है। और यहाँ पे प्रमोशनल सेटअप के अंदर जाकर भी इस, इसको भी डिस्काउंट वगैरह किसके बेसिस पे आप करना चाहते हैं, ये सब आप चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। तो बिजनेस सेटिंग में करने के बाद उसके नीचे आपको एक लैंडिंग पेज का भी ऑप्शन मिलता है। लैंडिंग पेज के अंदर अगर आप कुछ भी चेंज करते हो यहाँ से तो जो आपका लैंडिंग पेज है ना यहाँ पे वो रिफ्लेक्ट हो जाता है, ठीक है, चेंज हो जाता है। तो लैंडिंग पेज के अंदर अपना टाइटल वगैरह और बटन लिंक और भी लिंक वगैरह टेक्स्ट वगैरह चेंज कर सकते हो, टेस्टिमोनियल ऐड कर सकते हो, feature image, background, social media का यूआरएल डाल सकते हो, मेटा और वेब जो वेबसाइट का लिंक भी यहीं से आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। और भी यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे notification, third party, email setting, SMS, payment gateway, app setting, ये जो सेटिंग है हम लोग एप्लीकेशन बनाते हैं तो सारे सेटिंग करके देते हैं, ठीक है। आपको ये सब सेटिंग छेड़छाड़ नहीं करना चाहता, ठीक है। और यहाँ पे आपको पेज का सेटिंग मिल जाता है, तो पेज जो भी आपका एप्लीकेशन के अंदर होता है उस पेज को यहीं से आप मैनेज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो। आपको अपना पेज यहाँ पे डाल देना। तो पेज आप ऑनलाइन बना सकते हो। आप अगर गूगल पे आप सर्च कर लोगे privacy policy generator, refund policy generator, term, terms and condition page generator, तो आपको फ्री में बहुत सारे वेबसाइट मिल जाएगा जहाँ पे जनरेट हो जाता है। और जो चीज़ नहीं मिलता आपको लिखना होगा, ठीक है। जो भी यहाँ पे लिखोगे आपके एप्लीकेशन पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे होगा। उसके बाद हम ऊपर से आते हैं, डैशबोर्ड तो आपको दिखाई दिया है, डैशबोर्ड कुछ इस तरह का मिलता है ऊपर से नीचे तक, आप स्क्रॉल करके देख सकते हो, ठीक है। तो जो जो मैंने बताया वो सब करने का आपको सबसे पहला काम आता है जोन। तो गाइस जोन का मतलब ये होता है आप कौन सा एरिया में अपना सर्विस देना चाहते हो। मान लेते हैं आप दिल्ली से हो तो आप दिल्ली के जो भी एरिया में आप अपना सर्विस को प्रोवाइड करना चाहते हो, वही आपको एरिया सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए हम दिल्ली के अंदर ही ऐड करना चाहते हैं, यहाँ पे दिल्ली हम लिख लेंगे, ठीक है। सर्च कर लेंगे जो भी हमारा लोकेशन है, ठीक है, और उस लोकेशन के अंदर हम जाएंगे, यहाँ पे हम क्लिक कर लेंगे और यहाँ से उस दिल्ली को कौन सा एरिया है जिसके अंदर हम सर्विस देना चाहते हैं उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, यानी बना लेंगे घेरा उसको। तो मान लेते हैं यहाँ पे अलीगढ़ है, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, एरिया उसका। आप अपने हिसाब से एरिया सेलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे आप सर्विस देना चाहते हो। तो ये जो मैप के अंदर एरिया होगा, इसके अंदर का कोई बंदा होगा, यूजर होगा, आपका एप्लीकेशन जो यूजर एप्लीकेशन होता है उसमें साइन अप करेगा तो इसके अंदर का होगा तो उसको सिर्फ सर्विस दिखाई देगा। अगर इस सर्किल के बाहर का कोई यूजर होगा तो उसको सर्विस दिखाएगा नॉट फाउंड, ठीक है, उसका सर्विस नहीं जाएगा, ठीक है, वो बुकिंग भी नहीं कर सकता है। इसी तरह से आप मल्टीपल अपना जोन क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। अगर आप चाहो तो पूरा ऑल इंडिया में सर्विस दे सकते हो, तो उसके लिए अलग अलग आप जोन क्रिएट करोगे, ठीक है, अलग अलग सिटी का, और हर एक सिटी अलग अलग जोन के अंदर आपका अलग अलग service provider ऐड होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये करने के बाद आपको नाम देना है जोन का और यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है, तो आपका जो जोन है वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो जोन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है इस एप्लीकेशन के अंदर, तो जोन आपको बना लेना है। उसका आपको सर्विस कैटेगरी का ऑप्शन आता है, तो सर्विस कैटेगरी के अंदर जाएंगे तो यहाँ से कैटेगरी का आपको नाम देना है, किस तरह का आप कैटेगरी बनाओगे, कैटेगरी हम प्लम्बर, हाउस क्लीनिंग, जिस तरह का आपका है, एसी रिपेयर वगैरह है, तो आप कैटेगरी अपने हिसाब से बना लेना, ठीक है। इमेज आप डाल देना कैटेगरी का, और कैटेगरी का आप इमेज डाल सकते हो, ठीक है, वन बाई पाँच सौ गुने पाँच सौ जो आप साइज है वो आप डाल देना। और यहाँ पे जोन आपको सेलेक्ट करना है, कौन से जोन के अंदर ये कैटेगरी शो करेगा, ठीक है। तो जो जो जोन के अंदर आप डालना चाहते हो, ये सर्विस देना चाहते हो, आप इस तरह से डाल सकते हो, ठीक है। उसके आपको सबमिट पे क्लिक कर दोगे, ऐड हो जाएगा। उसका सर्विस का सब कैटेगरी, तो कैटेगरी के अंदर का जो कैटेगरी होता है उसे सब कैटेगरी बोलते हैं, छोटा सा कैटेगरी, ठीक है। ऑफिस, शिफ्टिंग, ये सारे जो भी है यहाँ पे सब कैटेगरी है, तो ये सब आप डाल सकते हो। उसका सर्विस के अंदर जो भी है सर्विस आप डालोगे, अपलोड करोगे, यहाँ पे सर्विस लिस्ट के अंदर शो कर रहा है, ठीक है, ओके। यहाँ से आप ऐड न्यू सर्विस पे क्लिक करके अपना सर्विस आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। सर्विस तो एडमिन भी ऐड कर सकता है और service provider भी ऐड कर सकता है, ठीक है। तो service provider एप्लीकेशन बनता है, वहाँ से भी service provider का अकाउंट बन जाता है। जब भी कोई अकाउंट बनाता है तो आपको admin panel के अंदर रिक्वेस्ट आता है, उसको अप्रूव कर देते हो, उसका लॉगिन होता है, ठीक है। तो यहाँ से सर्विस ऐड करना एकदम ईजी है, ज़्यादा कुछ नहीं है। सर्विस का नाम देना है, कैटेगरी देना है, टैक्स कितना परसेंटेज लेना चाहते हो उसे डालोगे, thumbnail, cover image, description, log description और नेक्स्ट पे कर दोगे, ठीक है। उसका आपका ऐड होगा। उसका डिस्काउंट कूपन वगैरह है तो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हो, प्रमोशन के अंदर कूपन वगैरह, कैंपिंग, बैनर वगैरह यहीं से लगा सकते हो जो कि आपके एप्लीकेशन के अंदर शो करेगा। और यहाँ से एप्लीकेशन के अंदर आप नोटिफिकेशन को सेंड कर सकते हो, तो जो भी नोटिफिकेशन आपका ऑफर वगैरह चल रहा होगा तो नोटिफिकेशन आप जरूर भेजना, ठीक है गाइज। उसका बुकिंग का ऑप्शन है, कोई बंदा अगर बुकिंग कर लेता है तो इस तरह का शो करेगा, ठीक है, बुकिंग के अंदर आ जाएगा उसका पूरा डिटेल, जिसने बुक किया होगा, कस्टमर का मोबाइल नंबर वगैरह, ठीक है, पेमेंट कितना किया है, पेमेंट कर दिया है या तो अनपेड है, और कब किया है, टाइम वगैरह, बुकिंग का डेट आएगा। व्यू डिटेल पे क्लिक करोगे तो उसका पूरा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है।
उस क्लाइंट का जिसने बुकिंग किया होगा और कौन सा प्रोवाइडर के पास गया, सब कुछ यहाँ पे आपको शो करेगा। और यहाँ पे इनवॉइस भी बन जाता है ऑटोमेटिकली और यहाँ पे स्टेटस जो भी है यहाँ पे शो करेगा, बुकिंग प्लेस हो चुका है, उसके आगे कहाँ तक क्या पहुँचा है सब कुछ यहाँ पे शो करेगा, एक्सेप्ट कर लिया वो शो करेगा, यहाँ पे पूरा चीज़ शो करता है। और प्रोवाइडर लास्ट में गाइस यहाँ पे आ जाता है प्रोवाइडर लिस्ट, मतलब जो भी आपका service provider है वो यहीं से ऐड होता है। service provider को आप भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। और service provider चाहे तो अपना खुद से भी अकाउंट बना सकता है, वेबसाइट के ऊपर भी रहता है ऑप्शन service provider बनाने का, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं बीकम में प्रोवाइडर का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके service provider अपना खुद का भी खुद से अपना अकाउंट बना सकता है, ठीक है, अपना डिटेल्स डाल करके जो कि यहाँ पे पूछा जा रहा है। अगर खुद से बनाता है तो आपको admin panel के अंदर यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे service provider लिस्ट पे, और यहीं से उसको आप अप्रूव कर दोगे, ठीक है। उस पर क्लिक करोगे जिसका है उसके नाम पे, और अप्रूव का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करने के बाद अप्रूव कर दोगे उसका लॉगिन कर लेगा। और यहाँ से खुद से भी ऐड कर सकते हो। और कोई service provider अगर विड्रॉल के लिए रिक्वेस्ट डालता है तो यहाँ पे शो करेगा। और विड्रॉल मेथड किस तरह से विड्रॉल आप देना चाहते हो सब ऑप्शन आपको आ जाएगा, बी कैश, स्ट्राइप कार्ड और पेटीएम, गूगल पे, ये सब आप ऐड कर सकते हैं इंडिया से हो तो, ठीक है। ओके, ये सब हम ऐड करके आपको देंगे कंप्लीट एप्लीकेशन अगर आप हमसे बनवाओगे तो, और सपोर्ट भी आपको मिलेगा हमारी तरफ से, ठीक है। और बिजनेस सेटिंग के अंदर हमने आपको बता दिया था ये सब चीज़ें, ठीक है, पहले ही। उसका आपको एम्प्लॉय अगर ऐड करना चाहते हो, किसी को किसी को मैनेजर बनाना चाहते हो या तो किसी को टास्क देना चाहते हो कि तुम भाई जाओ सिर्फ सर्विस ऐड करो, ठीक है, तो उसको एम्प्लॉय ऐड कर सकते हैं, ऐड न्यू एम्प्लॉय, ठीक है। और यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कौन कौन सा आप उसको सर्विस देना चाहते हो, ठीक है। तो एम्प्लॉय रोल से पहले आपको एम्प्लॉय रोल बनाना पड़ेगा एम्प्लॉय ऐड करने से पहले, ठीक है। यहाँ से रोल बना लो मैनेजर का, जो जो रोल आपको लगता है, ठीक है, और उसको कौन कौन सा फीचर शो करे, ठीक है, कौन कौन सा टास्क वो परफॉर्म कर सकता है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। और कितना आपके पास एम्प्लॉय है सब कुछ यहाँ पे शो करेगा, उसको डीएक्टिवेट एक्टिवेट कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो। और आपके एप्लीकेशन के अंदर कितना कस्टमर है जो कि यहाँ पे आपका शो करेगा, ठीक है, उसका ट्रांजेक्शन कितना होगा वो यहाँ पे शो करेगा। और यहाँ पे फुल रिपोर्ट यहाँ पे शो करेगा। तो रिपोर्ट के अंदर ट्रांजेक्शन, बिजनेस, बुकिंग, प्रोवाइडर सबका रिपोर्ट यहाँ पे गाइज शो करता है। तो ये हो गया गाइज हमारा admin panel, ठीक है। तो गाइज admin panel के अंदर इतने सारे ऑप्शन दिए गए हैं सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन के अंदर। तो मल्टी सर्विस बुकिंग एप्लीकेशन है गाइज, या इसके अंदर सर्विस मैन भी ऐड होता है, तो service man service provider add करेगा, ठीक है। जो भी प्रोवाइडर होगा उसके अंदर में रहता है सर्विस मैन, ठीक है। तो जैसे कि ये बंदा एक प्रोवाइडर हो गया, ये प्रोवाइडर अपने अंदर में सर्विस मैन जितना चाहे रख सकता है, ठीक है, जो कि सर्विस देने जाता है, ठीक है, ओके। तो कोई भी डाउट अगर आपको बचता है तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हो, मैं क्लियर आपका कर दूंगा। तो चलिए हम आपको प्रोवाइडर पैनल के अंदर लॉगिन करके भी दिखा देते हैं उसके अंदर क्या क्या ऑप्शन मिलता है। ये admin panel था, प्रोवाइडर पैनल लॉगिन आपको करके दिखाने वाले हैं हम अभी। तो गाइस यहाँ पे हम प्रोवाइडर पैनल के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे किसी ने बुकिंग किया है तो शो बुकिंग के अंदर हम जाएंगे तो जो भी बुकिंग हुआ होगा वो शो करेगा यहाँ पे, ठीक है।
तो चलिए डैशबोर्ड के अंदर आ जाते हैं प्रोवाइडर पैनल का और यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे अर्निंग शो करेगा, सब्सक्रिप्शन कितना है, टोटल सब्सक्रिप्शन, टोटल यहाँ पे देख सकते हो टोटल सर्विस मैन भी शो कर रहा है कितना है, ओके। और यहाँ पे टोटल बुकिंग सर्व कितना होगा वो सब शो करेगा, रिसेंट ट्रांजेक्शन, अर्निंग, स्टैटिक सब कुछ शो करेगा, रिसेंट बुकिंग, माई सब्सक्रिप्शन, इस service provider के अंदर कितना सर्विस मैंने शो कर रहा है यहाँ पे देख सकते हो, available service, my subscription, service man, यहाँ से ये सर्विस मैन ऐड कर सकता है, ठीक है। प्रोवाइडर यहाँ पे देख सकते हो इसके अंदर ऑप्शन आ जाता है ऐड न्यू सर्विस मैन। और यहाँ पे कितना बुकिंग आया है सब कुछ यहाँ पर भी शो करेगा। सर्विस मैन के अंदर भी अकाउंट इन्फॉर्मेशन डाल सकता है, बैंक अकाउंट इन्फॉर्मेशन डाल सकता है और इसका भी जो भी रिपोर्ट है वो भी यहाँ से डाउनलोड कर सकता है, देख सकता है। तो गाइस देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा आपको फीचर मिल जाता है इस service booking एप्लीकेशन के अंदर। इसके अंदर आपको तीन एप्लीकेशन बनता है और वेबसाइट बनता है और admin panel मिलता है और प्रोवाइडर का भी पैनल मिलता है। इतने सारे आपको चीज़ें मिल जाता है। तो इस एप्लीकेशन को मैनेज करना बहुत ईजी है। आपको मैंने दिखा दिया क्या क्या फीचर इसके अंदर दिया गया है और कैसे क्या चीज़ आपको ऐड करना है, ठीक है। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट करना एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है guys. Okay friend, thank you so much and bye.